अस्सलाम वालेकुम my dear student, हम chapter 4 की कॉम्प्रिहेंशन कर रहे हैं, The pride of Pakistan. Read the following sentences. ये कुछ सेंटेंसेस हैं, इनको पढ़ें। पहला सेंटेंस है the sheep are grazing in the field. Sheep कहते हैं भेड़ों को, ग्रेजिंग घास चरने को कहते हैं और फील्ड कहते हैं खेत को। तो इसका Urdu तर्जमा होगा भेड़ें खेत में चारा खा रही हैं। ठीक है। नेक्स्ट सेंटेंस है Sana has long hair. Sana लड़की का नाम है, लॉन्ग लंबे को कहते हैं और हेयर बालों को। सना के बाल लंबे हैं। नेक्स्ट सेंटेंस है I saw deer in the forest. मैंने जंगल में हरन देखे। सॉ देखना, डियर हरन को कहते हैं और फॉरेस्ट जंगल को। आप देखें कि इसमें शीप, हेयर और डियर ये तीनों नाउन हैं, लेकिन ये प्लूरल हैं, जमा हैं। ठीक है, लेकिन हमने इनके साथ कुछ शीप्स और हेयर्स और डियर्स एस या ई एस नहीं लगाया। तो some nouns don't change when you make them plurals. कुछ नाउन्स ऐसे हैं जिनके स्पेलिंग में कोई तब्दीली नहीं आती जब उनको आप सिंगुलर से प्लूरल वाहिद से जमा बनाते हैं। ऐसे नाउन्स को ज़ीरो नाउन्स भी कहते हैं, Zero Plurals भी कहते हैं। प्यारे बच्चों, इसी तरह अल्लाह ताला कुरान मजीद में फरमाता है, अल्लाह का दस्तूर है कि वो हरगिज़ अल्लाह अपने दस्तूर में तब्दीली नहीं पाता। कुरान मजीद जो है वो एक बहुत बड़ी हकीकत है, वो अल्लाह की किताब है। अल्लाह ताला के दस्तूर में कोई तब्दीली नहीं आती। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में फरमा दिया कि बेशक अल्लाह ही की याद है जिससे दिलों को इत्मीनान नसीब हुआ करता है। सूरह रात की ये आयत है। जब तक हम अल्लाह की किताब को Urdu तर्जमे से नहीं पढ़ेंगे, कोई दौलत, कोई दुनियावी चीज़ें हमारे दिलों को सुकून नहीं दे सकती। तो आज से आप अहद कर लें, आप class 4 में हैं, आप Urdu पढ़ना जानते हैं, खुद से कुरान मजीद को Urdu तर्जमे के साथ पढ़ें। अब है examples of nouns with no change. आप कुछ और एग्जाम्पल देखते हैं, जैसे फिश। फिश सिंगुलर भी फिश होती है और प्लूरल भी फिश होती है। इसी तरह शीप, सिंगुलर और प्लूरल दोनों शीप ही रहती हैं। इसी तरह ग्रेप फ्रूट जो है वो ग्रेप फ्रूट ही रहता है। इसी तरह म्यूज़िक जो है वो भी सिंगुलर और प्लूरल म्यूज़िक ही रहता है और टाइम जो है वो भी टाइम ही रहता है।
अब use the nouns highlighted in sentences of your own. अब हमने वो नाउन्स जो चेंज नहीं होते उनको अपने सेंटेंसेस में इस्तेमाल करना है। पहला सेंटेंस है I saw a flock of sheep. Sheep का जो ग्रोह होता है उसे फ्लॉक कहते हैं, यानी ये नाम होता है भेड़ों के रेवड़ के लिए, flock of sheep. I saw a flock of sheep, मैंने भेड़ों का रेवड़ देखा। नेक्स्ट है आई ब्रश्ड माई हेयर, मैंने अपने हेयर ब्रश किए। इट्स डियर सीजन, आपको पता है कि डियर्स जो हैं उनका भी सीज़न होता है, जब वो बाहर निकलते हैं तो इट्स डियर सीज़न। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। इसको लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।